हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Supreme Court की Latest Judgement के, जो कि कहती है कि section 113 A of Indian Evidence Act, 113 A of Indian Evidence Act की एप्लीकेबिलिटी के लिए तीन कंडीशन सेटिस्फाई होना जरूरी है। तीन कंडीशन है वो अट्रैक्ट करती हैं तब जाके section 113 A of Indian Evidence Act की जो एप्लीकेबिलिटी बनती है। तो ये लेटेस्ट Supreme Court की Judgement है। Supreme Court की इस Judgement का नाम है Guman Singh alias Lalu alias Raju versus state of Gujarat, SLP जो क्रिमिनल है उसका नंबर है 2860 2861 ऑफ 2019 और इस Judgement का डेट ऑफ डिसीजन है थर्ड सितंबर 2021। तो ये Latest Judgement है जिसको आज हम डिस्कस करेंगे। इस केस के क्या फैक्ट थे, दोनों तो पार्टी ने क्या आर्ग्यूमेंट किया इसमें, तो कोर्ट ने क्या स्पेसिफिक हेल्ड किया, स्पेसिफिकली जो हेल्ड किया 113 A of Indian Evidence Act के बारे में, साथ में 306 IPC जो डिस्कस किया है। तो साथ में इस क्वेश्चन ये भी था इस Judgement के कि अक्यूज्ड को 306 के ऑफेंस में गिल्टी करार दिया जा सकता है। 113 A of Indian Evidence Act का जो सेक्शन है उसकी मदद से 306 IPC में अबेटमेंट टू सुसाइड है उसको अक्यूज्ड को गिल्टी दिया जा सकता है या नहीं दिया जा सकता। डिवीजन बेंच की ये Judgement है, तो डिस्कस करते हैं। इसमें अपील फाइल की गई थी अब अपीलेंट के द्वारा, उनके जो कन्विक्शन ऑर्डर है उनको 306, 498 ए जिसको 114 of Indian Evidence Indian Penal Code के साथ पढ़ा जाता है, उस सेक्शन के तहत अपीलेंट को कन्विक्शन हुई थी। उस कन्विक्शन ऑर्डर को हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया, हाई कोर्ट ने वो अपील डिसमिस कर दी। तो अब Supreme Court ने भी इस अपील को डिसमिस कर दिया। तो इस केस में Supreme Court ने क्या हेल्ड किया उसके बारे में देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि फैक्ट क्या है। इस केस में जो अक्यूज्ड के अगेंस्ट एलिगेशन जो प्रूव हुए वो थे कि अक्यूज्ड की वाइफ ने सुसाइड कमिट किया, पॉइजन कंज्यूम किया अपने मैट्रिमोनियल होम में, अपने ससुराल में अक्यूज्ड की वाइफ ने सुसाइड कमिट किया पॉइजन कंज्यूम करके। अपीलेंट कंसिस्टेंटली उसको पच्चीस हज़ार रुपये अपने फादर से लाने के लिए कंसिस्टेंटली उसको कह रहा था ताकि जो वो बफेलो है वो परचेज कर पाए और वो अपना दूध का जो कारोबार है उसको कर पाए।
बट क्योंकि उसके डिसीज्ड के फादर की जो पुअर फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से वो डिमांड अपीलेंट नंबर वन है उसकी पूरी नहीं कर सके, तो इस वजह से अपीलेंट नंबर वन ने उसे मारना पीटना स्टार्ट कर दिया। और अपीलेंट नंबर टू जो कि मदर इन लॉ थी, जो मेन अक्यूज्ड उसकी मदर इन लॉ थी, उसने भी किसी भी बहाने के साथ उसके साथ झगड़ा स्टार्ट कर दिया। और जैसे कि वो कहती थी उसको खाना बनाना नहीं आता, वो ढंग से घर का काम नहीं कर पाती, तो इस सब वजह से उसकी मदर इन लॉ ने डिसीज्ड की और डिसीज के हस्बैंड ने उसके मारना पीटना शुरू कर दिया, झगड़ा शुरू कर दिया, जिसकी वजह से अल्टीमेटली डिसीज्ड ने चौदह बारह उन्नीस सौ सतानवे को पॉइजन कंज्यूम करते हुए अपने मैट्रिमोनियल होम में सुसाइड कमिट कर लिया। रीज़न इसी, इसी रीज़न की वजह से कि वो मेंटल जो continuous mental and physical cruelty झेल नहीं पाई और उसने आठ महीने में ही सुसाइड कमिट कर लिया। अब Supreme Court के सामने जो अपीलेंट ने आर्गूमेंट दिया कि जो मटेरियल विटनेसेस हैं, जो मटेरियल विटनेस अक्यूज्ड के खिलाफ जिन्होंने स्टेटमेंट दी है, उनमें मेजर कंट्राडिक्शन है उनकी स्टेटमेंट में, कोई भी डाउरी की डिमांड नहीं, मनी की डिमांड नहीं हुई अपीलेंट की तरफ से। अपीलेंट सिर्फ उसको लोन के लिए बोल रहा था सो that कि वो अपनी बफेलो खरीद के, जो खरीद करके उसको अपने मिल्क का जो बिजनेस है वो स्टार्ट कर पाए। तो ये आर्गूमेंट थे अपीलेंट साइड के। और साथ के साथ उन्होंने ये भी सबमिट किया अपने आर्गूमेंट के कि जो डिसीज थी वो किसी मेंटल इलनेस से सफ़र कर रही थी और वो अंडर मेडिकल ट्रीटमेंट थी। और साथ में जो उन्होंने जो ऑब्जेक्शन और रेज किया कि जो विटनेस एग्जामिन हुए हैं इस केस में वो विटनेस हैं, इंडिपेंडेंट विटनेस नहीं है, वो सारे विटनेस क्लोज रिलेटिव हैं। तो इस वजह से इस केस में डिफेक्टिव है और ये appeal liable to be admitted है, ये अपील एडमिट होनी चाहिए और ऑर्डर सेट असाइड होना चाहिए कन्विक्शन का। तो जो आर्गूमेंट स्टेट की तरफ से दिए गए हैं उस आर्गूमेंट में ये कहा गया कि जो 306 IPC के सेक्शन के जो इंग्रेडिएंट हैं कन्विक्शन के लिए वो कंप्लीट होते हैं विद द जो help of with the aid of section 113 A of Indian Evidence Act 1872 के। तो ये अपील है, ये liable to be deserve to be dismiss है। अब दोनों तरफ के आर्गूमेंट सुनते हुए Supreme Court ने यह हेल्ड किया कि 113 A, 113 A of Indian evidence है वो प्रोवाइड करता है कि प्रजम्पशन, प्रजम्पशन देता है कि अगर मैरिड वुमेन सात साल के भीतर, marriage from date of marriage के सात साल के भीतर अगर सुसाइड कमिट करती है तो इसके लिए जो प्रजम्पशन है वो प्रजम्पशन ली जाएगी कि वो अबेटमेंट की गई है हस्बैंड के द्वारा, उसके रिलेटिव के द्वारा, अगर अदरवाइज क्रुएल्टी प्रूव होती है। तो section 113 A of Indian evidence कहता है कि presumption as to abetment of suicide by married women. तो हेडलाइन सेक्शन की बिल्कुल क्लियर है। जब भी ये क्वेश्चन आएगा वुमेन की सुसाइड कमिट करने का कि वुमेन ने सुसाइड अबेट हुआ है या नहीं हुआ, तो ये प्रज्यूम कर लिया जाएगा कि अगर सात साल के मैरिज की डेट ऑफ से सात साल के भीतर में क्रूअल्टी प्रूव होती है, सब्जेक्ट टू क्रूअल्टी है, तो ये माना जा सकता है कि इस केस में अबेटमेंट हुई है, अबेटमेंट टू सुसाइड हुआ है। और साथ के साथ इस सेक्शन के साथ जो एक्सप्लेनेशन दी गई है उसमें जो क्रूअल्टी को लेकर क्लैरिटी की गई है एक्सप्लेनेशन में ये बोला गया है कि जो क्रूअल्टी इस सेक्शन में जो क्रूअल्टी वर्ड यूज़ है वो 498 ए ऑफ IPC के सेक्शन में जो क्रूअल्टी की मीनिंग दिया गया है वो वही मीनिंग इसमें भी एप्लीकेबल होता है। Supreme Court ने ये ऑब्जर्व किया कि ज़्यादातर केसेस में जहाँ पे मैरिड वुमेन की क्रूअल्टी होती है वो क्रूअल्टी होती है घर की चार दीवारी के अंदर, जहाँ पे इंडिपेंडेंट विटनेस का होना मुश्किल होता है और अगर इंडिपेंडेंट विटनेस अवेलेबल भी हो वो विलिंग है केस में, ये भी एक क्वेश्चन है कि वो विटनेस देने के लिए विलिंग है या नहीं है, ये एक बड़ा सवाल है। नॉर्मली कोई भी इंडिपेंडेंस या जो अनकनेक्टेड पर्सन है वो विटनेस बनने के लिए कई रीजन से वो मना कर देता है, अवेलेबल नहीं होता। तो there is nothing unnatural, इसमें कुछ भी अननेचुरल नहीं है कि अगर डोमेस्टिक क्रूअल्टी है वो जो अपनी अननेचुरल नहीं है, वो नेचुरल है एक कि अगर किसी मैरिड वुमेन के साथ कोई क्रूअल्टी होती है वो अपने पेरेंट्स के साथ, ब्रदर सिस्टर के साथ या क्लोज रिलेटिव के साथ वो अपनी वो क्रूअल्टी है, वो मेंटल स्टेट है, वो शेयर करती है। The evidentiary value of a close relative interested witness is not liable to be rejected. तो जो evidentiary value of a close relative है, इंटरेस्टेड विटनेस है, उनको रिजेक्ट नहीं किया जा सकता सिर्फ इस ग्राउंड के वजह से कि वह डिसीज्ड के रिलेटिव थे जो विटनेस थे। डा जो लॉ है वो डिस्क्वालीफाई नहीं करता रिलेटिव को कि वो एज ए विटनेस प्रोड्यूस नहीं हो सकते, चाहे वो इंटरेस्टेड विटनेस हैं। तो इंटरेस्टेड विटनेस होने में इटसेल्फ उसका एविडेंस डिस्कार्ड नहीं किया जा सकता, आल्दो कोर्ट को उसको विद प्रॉपर क्वेश्चन के प्रॉपर उसको एविडेंस को जो इंटरेस्टेड विटनेस जिसको बोला जाता है रिलेटिव के एविडेंस है, कोर्ट उनको प्रॉपरली वेट करेगी, वैल्यूएट करेगी, उसके एविडेंस को क्लोजली मॉनिटर करेगी। तो इस केस में जो पी डब्ल्यू वन थे, टू थे, थ्री था और फोर था, they are relative to deceased और ये नेचुरल विटनेस थे, तो उनको एग्जामिनेशन करने में कोई रोक नहीं थी कि वो उसके फैमिली मेम्बर हैं या other person as a witness है। तो उनका जो एविडेंस है वो डिस्कार्ड नहीं किया जा सकता जिन्होंने उनमें प्रूव कर दिया कि डिसीज्ड के साथ ही वो क्रूअल्टी हुई थी। From the evidence of prosecution witness we have no hesitation. तो Supreme Court ने हेल्ड किया कि जो प्रोसिक्यूशन का एविडेंस है उसको देखते हुए हेजिटेशन नहीं है कि प्रोसिक्यूशन ने प्रूव किया है कि डिसीज्ड को हरास किया गया था, उसको अनलॉफुल डिमांड उसकी जो पच्चीस हज़ार की अनलॉफुल डिमांड थी उसको कंप्लीट करने के लिए हरास किया गया था। So such harassment was on account of failure. तो जो हरासमेंट थी, जो उसने अपने पिता से पैसा नहीं लेके आई, उस वजह से जो उसको हरासमेंट थी, जो कि इनकैपेसिटी थी, जिसकी वो पुअर इनकेपेबल थे फाइनेंशियली कि वो उसकी डिमांड को पूरा कर सकते। तो Supreme Court ने हेल्ड किया कि on the basis of aforesaid evidence that prosecution has successfully in proving the charge. तो उन्होंने सक्सेसफुली जो चार्ज थे वो प्रूव कर दिए as per explanation nine four ninety eight I A I P C of जो एक्सप्लेनेशन साथ में अटैच है। तो ये हमने देखा कि 498 को जब भी हम सेक्शन वन वन हंड्रेड थर्टीन, एक सौ तेरह की बात करेंगे तो पहले सब्जेक्ट टू 498 ए IPC उसकी क्रुएल्टी साबित होना जरूरी है। तो इस केस में क्रुएल्टी साबित वो थी, हो, हो गई, प्रूव हो गई। अब क्वेश्चन था कि whether the accused can be be held guilty for the offence punishable under section 306 IPC with the aid of section 113 A of the Evidence Act. तो Supreme Court ने इसमें हेल्ड किया कि अट्रैक्ट करने के लिए section 113 A of Indian Evidence Act को अट्रैक्ट करने के लिए, एप्लीकेबल करने के लिए तीन कंडीशन जरूरी हैं। वो तीन कंडीशन कौन सी नेसेसरी हैं? वो तीन कंडीशन है कि वुमेन हैज कमिटेड सुसाइड, ये फैक्ट प्रूव होना चाहिए कि वुमेन कमिट, वुमेन ने जो सुसाइड कमिट किया है। Such suicide has been committed within a period of 7 year from the date of marriage. और ये सुसाइड है शादी होने की डेट से 7 साल के अंदर, ये सुसाइड 7 साल का जो टाइम पीरियड है, 7 साल में ये किया गया है सुसाइड। और अक्यूज्ड हैं वो सब्जेक्ट टू क्रुएल्टी, उनको ऊपर ये चार्ज है कि उन्होंने क्रुएल्टी की है, तो क्रुएल्टी साबित होनी चाहिए, 7 साल टाइम पीरियड होना चाहिए और सुसाइड कमिट होना चाहिए। तो ये तीन कंडीशन है जो कि एप्लीकेबिलिटी के लिए 113 A of Indian Evidence Act के सेक्शन की एप्लीकेबिलिटी के लिए नेसेसरी हैं। तो Supreme Court ने ये हेल्ड किया कि जो फैक्ट इस केस के हैं उसमें ये तीन कंडीशन है वो फुलफिल होती हैं, इसमें कोई डिस्प्यूट नहीं है कि कम, जो डिसीज्ड है उसने सुसाइड कमिट किया 7 साल के भीतर from the date of marriage और अक्यूज्ड के ऊपर चार्ज हैं वो प्रूव होते हैं क्रुएल्टी के। तो ये अपील थी, Supreme Court ने डिसमिस कर दी। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.